india और श्रीलंका के बीच चल रही टेस्ट सीरीज में india ने वन ज़ीरो से बढ़त तो हासिल कर ली है, लेकिन अब सीरीज जीतने के लिए Team India को बेंगलुरु में होने वाला Pink Ball Test मैच जीतना होगा। अगर Pink Ball Test मैच के इतिहास की बात करें तो Team India ने अभी तक तीन Pink Ball Test मैच खेले हैं, जिसमें से दो में उन्हें जीत हासिल हुई है और एक में हार का सामना करना पड़ा है। अगर जीत की बात करें तो Team India ने अपना पहला टेस्ट मैच बांग्लादेश के खिलाफ कोलकाता के पिच पर खेला था, जहां पे विराट कोहली ने 136 रनों की शानदार पारी खेली थी और उमेश यादव और ईशांत शर्मा ने फाइव विकेट हॉल्स भी लिए थे, जिसके चलते उस टेस्ट मैच में Team India को जीत हासिल हुई थी। अगर दूसरे टेस्ट मैच की बात करें तो दूसरा टेस्ट मैच Team India ने एडिलेड के मैदान पर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला था और वहां पर कुछ ऐसा हुआ जिसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की थी। वहां पर Team India सिर्फ और सिर्फ 36 रनों में ही ऑल आउट हो गई थी और उसके बाद ऑस्ट्रेलिया की टीम को मात्र 90 रनों का टारगेट मिला था, जो उन्होंने बहुत ही आसानी से चेस कर लिया और Team India को वो Pink Ball Test मैच हारना पड़ा। अगर बात करें तीसरे Pink Ball Test मैच की तो तीसरा pink ball test match team India ने इंग्लैंड के खिलाफ खेला था चेन्नई की पिच पर। वहां पर india के स्टार गेंदबाज अक्षर पटेल ने इंग्लैंड के सभी बल्लेबाजों को दोनों ही पारी में अपनी फिरकी से खूब नचाया, जिसके चलते Team India बहुत ही शानदार तरीके से वो Pink Ball Test मैच भी जीत गई। अब देखते हैं कि क्या कप्तान रोहित शर्मा और कोच राहुल द्रविड़ Team India को उनके तीसरे Pink Ball Test मैच की जीत दिला पाएंगे। आपको क्या लगता है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही में खेल जगत से जुड़ी और ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और देखते रहें jansandesh times का स्पोर्ट्स अड्डा।